Hello students, welcome to my YouTube channel let's learn biology. आज की क्लास में हम क्लास टेंथ का chapter how do organism reproduce में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के फोर्थ टाइप को पढ़ेंगे, जो कि है रीजनरेशन। तो सबसे पहले रीजनरेशन होता क्या है? रीजनरेशन में सिंपली आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि किसी रीजनरेट का मतलब होता है किसी चीज़ को वापस से बनाना। तो जो ऑर्गेनिज्म रीजनरेट कर सकते हैं वो अपने लॉस्ट बॉडी पार्ट को वापस से बना सकते हैं। उनके अंदर इतनी कैपेबिलिटी होती है कि अगर किसी भी वजह से उनके बॉडी पार्ट लॉस्ट हो जाए तो वापस से अपनी रीजनरेटिव सेल्स को यूज़ करके उन बॉडी पार्ट्स को वापस से ग्रो कर लेते हैं। रीजनरेशन कुछ प्लांट्स और एनिमल्स में हो सकता है जिनकी सिंपल बॉडी स्ट्रक्चर होता है, जैसे कि सिंपल मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म, जिसकी डेफिनेशन में दे ही रखा है, the process of getting back a full organism from its body parts, मतलब पूरे ऑर्गेनिज्म को वापस से लाना उसके बॉडी पार्ट्स को यूज़ करके। अब जैसे कि कुछ एनिमल्स होते हैं, हाइड्रा, प्लेनेरिया, ये दोनों ही सिंपल मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, ये रीजनरेशन कर सकते हैं। मतलब ये है कि अपने कुछ बॉडी पार्ट से ये पूरा ऑर्गेनिज्म बना लेते हैं। अब देखते हैं कैसे। जैसे कि ये आपको प्लेनेरिया दे रखा है। प्लेनेरिया फ्लैट फॉर्म में आता है जो कि फ्रेश वाटर में पाया जाता है। अब इसमें क्या रीजनरेशन कर सकता है प्लेनेरिया। अब देखिए पहली फिगर में ये प्लेनेरिया है। अब ये आपको सिंगल प्लेनेरिया नज़र आ रहा है। किसी वजह से ये प्लेनेरिया के तीन पार्ट्स हो चुके हैं किसी भी वजह से। तो धीरे धीरे क्या होगा टाइम के साथ ये जो तीन पार्ट्स हैं ये इंडिविजुअली ग्रो कर करके तीन ऑर्गेनिज्म बना लेंगे। जैसे दिख रहा है कि एक बॉडी पार्ट ग्रो करके इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म बना रहा है, तो इसे हम रीजनरेशन कहते हैं। यानी कि प्लेनेरिया के तीन पीसेस तीन ऑर्गेनिज्म को बना रहे हैं। वैसे ही सिंपल हाइड्रा में भी होता है। अगर हाइड्रा के पीसेस कर दिए जाएं तो उसकी रीजनरेटिव सेल्स पूरे ऑर्गेनिज्म को बना लेती हैं। अब ये ऐसा कर कैसे लेती हैं? अब इनके अंदर क्या होती है, कैपेबिलिटी होती है कि ग्रोथ कर सकते हैं और डेवलपमेंट कर सकते हैं। जैसे कि सपोज करिए जो कट बॉडी पार्ट्स हैं, जैसे कि ये प्लेनेरिया के बॉडी पार्ट्स कट हो गए हैं। अब होगा क्या, इसके अंदर ग्रोथ होनी शुरू हो जाएगी। इसकी जो सेल्स हैं वो बहुत सारी सेल्स बना लेंगी और वो बहुत सारी सेल्स फिर टिश्यू बनाना शुरू कर देंगी। टिश्यू बनाते बनाते ये टिश्यू जो है वेरियस बॉडी पार्ट्स में मूव करेंगे और अपनी शेप को चेंज कर लेंगे और धीरे धीरे पूरे ऑर्गेनिज्म की फॉर्मेशन कर लेंगे उन सिंपल टिश्यूज़ से।
तो इस तरीके से हमें पूरा एक प्लेनेरिया मिल सकता है। अब होता क्या है कि ये जो सिंपल मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, सिर्फ यही रीजनरेशन कर सकते हैं, जैसे कि हाइड्रा, प्लेनेरिया। हम लोग नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि हम लोगों के अंदर क्या होता है, सेल्स होती हैं, सेल से टिश्यू बनते हैं, टिश्यू से ऑर्गन बनते हैं, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बनता है और फिर पूरा कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बनता है। तो हम लोगों के यहाँ पर ऐसा नहीं हो सकता कि एक डॉग है, उसकी टेल को काट दिया जाए तो उसकी टेल पूरा डॉग फॉर्मेशन कर लेगी। क्यों? क्योंकि जो डॉग की सेल्स हैं वो ब्रेन की सेल्स नहीं बना सकती। तो यहाँ पर एक डिफरेंस होता है। यहाँ पर क्या हो रहा है, कुछ मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में कि सिर्फ कुछ टिश्यूज़ की फॉर्मेशन कर रहे हैं, तो इस वजह से हम लोग जो है रीजनरेशन नहीं कर सकते। अगर आपको ये मेरी वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस करिए।